सर्दी के मौसम में ही अपनी स्किन में ड्राइनेस या सूखापन महसूस करते हैं। दोस्तों, मैं चाहूँ तो एक नुस्खा बताकर इस वीडियो को खत्म कर सकता हूँ, लेकिन सच तो ये है कि जब तक कि हम त्वचा के सूखने के कारण को अच्छे से समझकर अपनी गलतियों को ठीक न कर लें, तब तक कि इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा नहीं पाया जा सकता। इसलिए आज हम दस ऐसी ही गलतियों के बारे में जानेंगे जो कि अक्सर लोग अपनी स्किन की देखभाल में करते रहते हैं, और अगर आप इसका ख्याल रखेंगे तो आपकी स्किन इंशाल्लाह कभी भी ड्राई होगी ही नहीं। नंबर एक, पानी और दूध का सही मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। आप लोगों को सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि पानी तो फिर भी समझ में आता है, लेकिन दूध का ड्राई स्किन से क्या कनेक्शन है। दरअसल स्किन का बहुत ज्यादा ड्राई होना शरीर में पानी की कमी और स्किन में ऑयल के प्रोडक्शन की कमी को दर्शाता है। हमारी त्वचा के नीचे रोम छिद्र की जड़ों में तेल छोड़ने वाली ग्रंथि होती है, जो हमारी स्किन को सूखने से बचाने के लिए ऑयल छोड़ती रहती है। लेकिन जिन लोगों की स्किन ड्राई होती है, उनकी स्किन में ऑयल का प्रोडक्शन कम हो जाता है, जिसे बढ़ाना बहुत जरूरी होता है। और इसके लिए दूध सबसे हेल्दी और अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि दूध में कई तरह के हार्मोन्स और एंजाइम्स होते हैं जो कि स्किन में ऑयल के प्रोडक्शन को बढ़ाने में बहुत मदद करता है। इसलिए ड्राई स्किन वाले लोगों को दिन भर में 10 से 12 गिलास पानी और कम से कम एक गिलास दूध जरूर पीना चाहिए, ताकि शरीर में पानी की कमी और स्किन में ऑयल की कमी दोनों को ही पूरा किया जा सके। नंबर दो, चेहरा धोने में साबुन या गलत तरीके के फेस वॉश का इस्तेमाल करना। ज्यादातर साबुन सोडियम और फैट से मिलकर बना होता है, जिसकी वजह से इसमें अल्कालीन प्रॉपर्टीज आ जाती है, जो कि हमारी स्किन की एसिडिक प्रॉपर्टीज से बिल्कुल उल्टा होता है और इसलिए इसके इस्तेमाल के बाद हमारी स्किन और भी ज्यादा ड्राई हो जाती है। इसलिए ड्राई स्किन वाले लोगों को बॉडी के लिए लिक्विड बॉडी वॉश या मॉइस्चराइजिंग सोप का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि डव और दूसरे मॉइस्चराइजिंग सोप। लेकिन चेहरे के लिए हमेशा ही माइल्ड और जेंटल क्लींजर का ही इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि क्रीम फॉर्म में आता है और इसे चेहरे पर अप्लाई करने के बाद भी बहुत ज्यादा झाग नहीं निकलता। और इसी तरह का फेस वॉश ड्राई स्किन वाले लोगों के लिए परफेक्ट होता है। हमेशा ही charcoal, salicylic acid, aqua, lauryl glucoside वाले या जेल फॉर्म में मिलने वाले फेस वॉश का इस्तेमाल ड्राई स्किन वाले लोगों को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस तरह के फेस वॉश ऑयली स्किन वालों के लिए होते हैं, जो कि स्किन से ऑयल को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। और अगर इसका इस्तेमाल ड्राई स्किन में कर लिया जाए तो ये स्किन को और भी ज्यादा ड्राई कर सकता है। नंबर तीन, अल्कोहल और फ्रेग्रेंसेस। दोस्तों, अल्कोहल और फ्रेग्रेंस में स्किन से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने की टेंडेंसी होती है, जिससे ये ड्राई स्किन को और भी ज्यादा ड्राई कर देता है। इसलिए किसी भी तरह के स्किन प्रोडक्ट जैसे कि face wash, moisturiser, body lotion या सनस्क्रीन जैसी चीज खरीदते वक्त उसके इंग्रेडिएंट्स लिस्ट को एक बार जरूर चेक कर लें और अगर उसमें अल्कोहल या आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस जैसी चीजों का इस्तेमाल किया गया है तो उसे बिल्कुल भी ना खरीदें। नंबर चार, दोस्तों कुछ लोग नहाने में सर्दी के मौसम नमी को सोख लेता है और बहुत ज्यादा गर्म पानी स्किन में मौजूद मॉइस्चर को वेपराइज्ड कर देता है, जिससे स्किन और भी ज्यादा ड्राई हो जाती है। इसलिए ड्राई स्किन वाले लोगों को गर्मी के मौसम में नॉर्मल पानी और ठंडी के मौसम में हल्के गर्म पानी से ही नहाना चाहिए। नंबर पाँच, कुछ लोग को बिना वजह बहुत ज्यादा देर तक चेहरा धोने या नहाने की आदत होती है, लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जितनी देर तक चेहरा धोते हैं या नहाते हैं उतना ज्यादा नेचुरल ऑयल हमारी स्किन से बाहर निकल जाता है, जिससे स्किन में ड्राइनेस और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए नहाने के लिए पाँच से दस मिनट और चेहरा धोने में एक से दो मिनट से ज़्यादा कभी भी नहीं लगाना चाहिए। नंबर छह, अक्सर लोग नहाने या चेहरा धोने के बाद स्किन को बहुत ज़्यादा दबाव के साथ रगड़ कर पोंछते हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। ड्राई स्किन में वैसे भी जल्दी रिंकल्स पड़ते हैं और ज़्यादा दबाव के साथ चेहरा या बदन को पोंछने से स्किन की ऊपरी लेयर डैमेज हो जाती है और ज़्यादा ड्राई दिखने लगती है। इसलिए चेहरे को धोने के बाद हल्के हाथों से सिंपली टॉवेल को चेहरे पे टैप करते हुए ही पहुँचना चाहिए। नंबर सात, मॉइस्चराइजिंग। दोस्तों, ज़्यादातर लोगों को यही नहीं पता होता कि मॉइस्चराइजर होता क्या है और इसे क्यों लगाया जाता है। और कुछ लोगों को पता भी होता है तो उन्हें ये नहीं पता होता कि उन्हें अपनी स्किन के हिसाब से कौन सा मॉइस्चराइजर इस्तेमाल करना चाहिए और इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका और सही समय क्या है। बेसिकली मॉइस्चराइजर स्किन में हाइड्रेशन मेंटेन करने का काम करता है, इसलिए इसे हर तरह की स्किन वाले को इस्तेमाल करना चाहिए और इसका इस्तेमाल चेहरा या हाथ पैर को धोकर पोंछने के तुरंत बाद ही कर लेना चाहिए, क्योंकि स्किन को पोंछने के तुरंत बाद हमारी स्किन गीली रहती हो जाता है और जिसकी वजह से हमारी स्किन पूरी तरह से हाइड्रेटेड और फ्रेश दिखने लगती है। और ड्राई स्किन वाले लोगों को हमेशा ही ऑयल बेस्ड या फिर क्रीम बेस्ड मॉइस्चराइजर का ही इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर आपके पास मॉइस्चराइजर नहीं है तो एलोवेरा जेल या फिर कोकोनट ऑयल भी लगाया जा सकता है, क्योंकि ये चीजें भी बहुत अच्छे मॉइस्चराइजर के ही तरह काम करता है। ड्राई स्किन वालों के लिए कुछ सबसे अच्छे मॉइस्चराइजर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। नंबर आठ, टोनर। बेसिकली टोनर पानी जैसी कंसिस्टेंसी वाला एक कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होता है, जिसका इस्तेमाल चेहरा धोने के बाद और मॉइस्चराइजर लगाने से पहले लार्ज पोर्स को श्रिंक करने और चेहरे पर आने वाले ऑयल को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। इसलिए ड्राई स्किन वाले लोगों को टोनर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी स्किन को और भी ज्यादा ड्राई कर सकता है। नंबर नौ, सर्दी के मौसम में अक्सर लोग ठंड से बचने के लिए ऊनी कपड़े का इस्तेमाल करते हैं, जो कि ड्राई स्किन को ज्यादा इरिटेट कर सकता है। इसलिए हमेशा अंदर कॉटन कपड़े और ऊपर से ऊनी कपड़े का इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि ऊनी कपड़े का स्किन से कांटेक्ट ना हो सके। नंबर दस, जिन लोगों की स्किन बहुत ज्यादा ड्राई होती है उन्हें खासकर अपने चेहरे की स्किन को बहुत ज्यादा ठंडी और बहुत ज्यादा गर्म हवा से प्रोटेक्ट करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा गर्म और बहुत ज्यादा ठंडी ये दोनों ही हवा हमारी स्किन से मॉइस्चर को पूरी तरह एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे स्किन की ड्राइनेस और भी ज्यादा बढ़ सकती है। तो बस।